नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस video में आपको बताएंगे sertraline tablet के बारे में। दोस्तों sertraline tablet के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस video में मिलेगी, जैसे कि भाई ये जो sertraline tablet है मेडिकल स्टोर पे किन किन नेमों से मिल जाती है, साथ ही साथ दोस्तों ये जो sertraline है ये आखिरकार है क्या, साथ ही बात करेंगे कि भाई इस दवाई का उपयोग आखिरकार किस प्रकार की जो है दिमागी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही दोस्तों आपको बताएंगे कैसे लेना रहता है इस tablet को, कितना डोज इसका चलाया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस video में मिलने वाली है sertraline tablet के बारे में, इसलिए video को कंप्लीट देखते रहें। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भाई ये जो sertraline है ये दवाई का मूल नेम है और मेडिकल स्टोर पे दोस्तों ये tablet आपको जो है 25 mg, 50 mg और 100 mg की स्ट्रेंथ में देखने को मिलती है। बात करेंगे किस नेम से मिलती है तो दोस्तों इसके कई सारे popular brand name medical store पे अवेलेबल हैं, जिसमें से serta tablet आती है इसकी जो कि मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों zosert tablet इसकी आती है, वो भी आप बाई कर सकते हैं, या फिर दोस्तों Doxid Tablet आती है, वो भी आप बाई कर सकते हैं। तीनों दवाइयों का साल्ट सेम है। अब दोस्तों आपको फटाफट बताते हैं कि भाई ये जो दवाई है आखिरकार किस क्लास की दवाई है। तो दोस्तों ये selective serotonin reuptake inhibitor class की दवाई है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में SSRI भी बोला जाता है। बात कर लेते हैं भाई इस दवाई को आखिरकार किस किस कंडीशन में उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों अगर कोई व्यक्ति है जिसको मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर है तो उस केस में फर्स्ट लाइन ड्रग के तौर पे ये medicine पेशेंट को दी जाती है। बात करें दोस्तों तो ये जो जो है मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर है, इसमें क्या होता है कि जो है व्यक्ति की रोजमर्रा की जो लाइफ है वो बहुत ज्यादा प्रभावित हो जाती है। ये मानसिक विकार है दोस्तों, दिमागी जो है स्थिति है, इसमें हमेशा व्यक्ति का मन उदास रहता है और किसी भी काम को करने में मन नहीं लगता है, वो हरदम पड़ा रहता है बिस्तर पर। तो उस कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है, तो काफी ज्यादा फायदेमंद है। इसके अलावा दोस्तों ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसको ओसीडी बोला जाता है शॉर्ट फॉर्म में, अब इसको ठीक करने के लिए भी इस दवाई का उपयोग होता है। बात करें दोस्तों ओसीडी के बारे में तो इसमें क्या होता है कि जरूरत से ज्यादा विचार एक ही काम को बार-बार करने के लिए मजबूर हो जाते हैं, यानी कि व्यक्ति के ऐसे विचार आते हैं कि वो एक ही काम को बार-बार करेगा, ठीक है। तो ओसीडी को ठीक करने के लिए भी इस दवाई का उपयोग होता है। साथ ही साथ दोस्तों पैनिक डिसऑर्डर में भी इसका उपयोग होता है। पैनिक डिसऑर्डर में क्या होता है कि आ, कोई ऐसी चीज आप अचानक से देख लेते हैं जो कि बहुत ज्यादा डर जाते हैं, जिससे क्या होता है आपके कई प्रकार के शारीरिक लक्षण आने लगते हैं। तो उस कंडीशन में यानी कि पैनिक डिसऑर्डर में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसका उपयोग पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जिसको शॉर्ट फॉर्म में पीटीएसडी भी बोला जाता है। तो दोस्तों इसमें बेसिकली क्या होता है, मान लीजिए कि व्यक्ति के कभी जो है पास्ट में उसका एक्सीडेंट हुआ है या कोई भयानक दुर्घटना उसके साथ घटी है, तो उसको वो व्यक्ति भूल नहीं पाता है, बार बार याद करता रहता है, जिससे क्या होता है दोस्तों उसे कई सारी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं। तो उस केस में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों प्रीमेंस्ट्रुअल डिस्फोरिक डिसऑर्डर, इसमें बेसिकली क्या होता है कि कई महिलाएं ऐसी होती हैं जिनके पीरियड्स आने से पहले ही उन्हें काफी ज्यादा टेंशन, चिंता, तनाव की समस्या होती है, तो उस केस में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसमें महिला के चिड़चिड़ापन होना, गुस्सा बहुत ज्यादा आना, इसके अलावा दोस्तों पेट फूलना, ये सारी समस्याएं होती हैं, तब इस tablet का उपयोग वहां पर किया जाता है, तो काफी ज्यादा महिलाओं के लिए फायदेमंद होती है। इसके अलावा दोस्तों इस tablet का उपयोग सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर, जिसको शॉर्ट फॉर्म में SAID बोला जाता है। अब इसमें क्या होता है दोस्तों कि भाई इसमें जो व्यक्ति होता है वो दूसरे लोगों से मिलने में कोई रुचि नहीं रखता है, साथ ही साथ दोस्तों दूसरे लोगों से मिलने में उसे बहुत ज़्यादा डर लगता है, घबराहट होती है, और इसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा जो है किसी से मिलने में चिंता कर लेता है, काफ़ी ज़्यादा वो डर उसे लगता है। इसके अलावा दोस्तों जो है खुद के प्रति वो संकोच करता है, शर्मिंदगी महसूस करता है, तो सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर में भी इसका उपयोग होता है। तो दोस्तों यही है इसके मुख्य उपयोग जो कि आपने डिटेल में जाना। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको दूसरी कंडीशन में भी रिकमेंड करें। अब बात कर लेते हैं इस tablet को कैसे लेना रहता है और इसका कितना क्या डोज लेना रहता है। तो दोस्तों इस tablet को दिन में एक बार डॉक्टर लेने की सलाह दे सकते हैं, या तो आपसे वो सुबह लेने की सलाह दे सकते हैं, या फिर आपसे बोल सकते हैं कि भाई इवनिंग में इस tablet को लेना है। बात करें तो इस tablet को अक्सर खाना खाने के बाद उपयोग किया जाता है। बात करें दोस्तों कि भाई डोज कितना पेशेंट को दिया जाता है, तो डोज आपकी कंडीशन, उम्र, एज पे डिपेंड करता है। दोस्तों इसकी जो 25 मिलीग्राम वाली tablet है और 50 मिलीग्राम वाली tablet है वो ज़्यादातर जो है मरीजों में डॉक्टर लेने की सलाह देते हैं। इसके अलावा भाई ज़रूरत पड़ने पर आपको 100 मिलीग्राम वाली tablet भी दी जा सकती है। बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आ सकते हैं, तो साइड इफेक्ट में लाइट हेडनेस होना, आपके डायरिया की समस्या होना, आपके मतली लगना, पसीना ज़्यादा निकलना, चक्कर जैसा महसूस होना, कंफ्यूजन होना। इसके अलावा दोस्तों जो है जो पुरुष होते हैं उनमें जो है उनके प्राइवेट लाइफ से जुड़ा किसी प्रकार का इशू हो जाना, या फिर महिलाओं में उनके प्राइवेट लाइफ से जुड़ा किसी प्रकार का इशू हो जाना, इसके अलावा बहुत ज़्यादा थकान महसूस होना। तो दोस्तों ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसमें से इसके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई देता है तो इस दवाई का फर्दर उपयोग नहीं करना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। तो दोस्तों यही था आज का video sertraline tablet के ऊपर। video कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। मिलेंगे आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।